So well, uh, next question we have on Indian uh, form of secularism. तो ये काफ़ी यूपीएससी का popular है, अक्सर पूछता रहता है। And again we have are tolerance, tolerance, assimilation, pluralism the key elements in the making of Indian form of secularism, justify your answer. ठीक है, तो इसके लिए जो होगी हमारी जो है इंडिया चूँकि एक यूनिक तरह से जो है secularism फॉलो करता है, जो इसके जो है इसके यूनिक हिस्टोरिक सर्कमस्टेंसेस के अंदर रूटेड है। ठीक है, इसी से जो है हम अपनी इंट्रोडक्शन जो है जब इस secularism का हम लिखेंगे तो बेटर है कि हम जो है इंडियन फॉर्म ऑफ secularism को डिफाइन करें। ठीक है ना, वेस्टर्न फॉर्म जो है Indian secularism की वो ये है कि स्टेट बिल्कुल अलग रहेगी एंड जो रिलीजन है वो बिल्कुल अलग रहेगा। ठीक है ना, आ, उनका जो है जिस तरह से यूएसए का सेपरेशन का कॉन्सेप्ट है, ठीक है ना, या फ्रांस का जो है आ, अपना जो है कॉन्सेप्ट है। तो जनरली जो वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है secularism का वो स्टेट के अफेयर्स का रिलीजन के अफेयर्स से अलग होना है। ठीक है ना, तो बट इंडियन का ऐसा नहीं है। इंडिया का जो है ये पोरस कंसेप्ट है secularism का, जहाँ पे जो है जिस तरह वेस्ट के अंदर क्या है उनके कंसेप्ट के अकॉर्डिंग रिलीजन को स्टेट के अंदर इंटरफेयर नहीं करना चाहिए और स्टेट को रिलीजन के अंदर इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। ये बेसिकली एक स्टैंडर्ड जो है स्टैंडर्ड माना जाता है secularism का आइडिया। ठीक है ना, इंडिया के अंदर कैसा है कि इंडिया के अंदर हम इस तरह से फॉलो करते हैं कि जो रिलीजन है वो स्टेट के अंदर इंटरफेयर नहीं करेगा, बट जो स्टेट है जब इसको ज़रूरत पड़ेगी तो ये रिलीजन के अंदर इंटरफेयर करेगा उनकी अपलिफ्टमेंट के लिए वगैरह। जिस तरह से हमारे पास जो है बहुत सी रिफॉर्म मूवमेंट्स जो है गवर्नमेंट अपने लेवल पे लाती है ताकि जो मार्जिनलाइज्ड लोग हैं इंडिया के अंदर उनकी जो है पैरेलली अपलिफ्टमेंट हो सके। सो, इस कॉन्टेक्स्ट में जो है हम इंडिया का इंडियन फॉर्म ऑफ secularism पहले डिफाइन करेंगे। ठीक है, इंडियन फॉर्म ऑफ जो secularism है, ठीक है ना, इसको आप देखेंगे ये रूटेड है, रूटेड है इन यूनिक हिस्टोरिक सर्कमस्टेंसेस। ठीक है ना, फर्दर हम जो है यहाँ पे वेस्ट का भी लिख सकते हैं, अनलाइक वेस्ट, वेस्ट ठीक है ना, where complete separation between state and religion happens. ठीक है ना, there exist principled distance between state and religion. ठीक है ना, तो ये है वेस्ट का। ठीक, देन हमारे यहाँ क्या है कि हम जो है इक्वल रिस्पेक्ट, एक तो हम जो है इक्वल रिस्पेक्ट शो करते हैं, ठीक है ना, plus equal protection to all religions, equal protection to all religions, to all religions. ठीक है ना, फर्दर जो है आप देखेंगे इंडियन कॉन्टेक्स्ट के अंदर स्टेट्स की neutrality and indifference for each neutrality जो है इंडिया की न्यूट्रलिटी।
and and indifference for each religion, ठीक है ना। यहाँ पे जो है किसी पर्टिकुलर रिलीजन को जो है इंडिया जो है प्रमोट या डिमोट नहीं करता, ठीक है। तो ये है इंडियन का कॉन्टेक्स्ट। इस तरह से हम अपने क्वेश्चन को हम स्टार्ट करेंगे इंट्रोडक्शन दे के। अगर इतनी भी हम देंगे यहाँ से यहाँ तक भी सफिशिएंट है, ये तो आगे आगे बढ़ा देगा क्वेश्चन को, ठीक है। तो टॉलरेंस, उसके बाद हमारी जो सेकंड हेडिंग होगी वो होगी tolerance as key S key element, tolerance as key element, key elements, elements, ये होगी हमारी नेक्स्ट सब हेडिंग, ठीक है ना। तो चूंकि इसने लिखा है टॉलरेंस, पहले हमने टॉलरेंस पे लिखा, फिर हम जो है assimilation then pluralism पे बात करेंगे। तो टॉलरेंस जो है एलिमेंट जो है secularism का, ये हम जस्टिफाई करने वाले हैं कि टॉलरेंस कैसे की एस्पेक्ट है इसका, ठीक है ना। तो टॉलरेंस बेसिकली क्या होती है, willingness to tolerate existence of opinion one disagrees, ठीक है ना, ठीक है ना। India has always be land of tolerance, ये वाला हम जो है मेंशन कर सकते हैं, ठीक है ना, अपनी स्टेटमेंट को जस्टिफाई करने के लिए। तो अगर एंशिएंट इंडिया के अंदर जो है हम देखें, India has always be land of tolerance, तो ऑलवेज वाला जो है इंडिया के अंदर ये वाली चीज़ है। आज यूपीएससी इस पर पहले ही पूछ चुका है। एंशिएंट कॉन्टेक्स्ट में अगर हम बात करें तो समुद्रा गुप्त का एग्जांपल हम यहाँ पे साइट कर सकते हैं, समुद्रा गुप्ता, ठीक है ना। आ, तो ये क्या था, follower of devout follower of Hinduism, granted permission to Ceylon king, ठीक है ना, मैग Meghavarman to establish monastery Buddhist at Bodh Gaya, ठीक है ना। तो इसने Buddhism के द्वारा जो है टॉलरेंस शो की, तो हम यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। अगर स्पेसिफिक हमें जो है पूरा याद ना मैग वर्मन वगैरह जो है ये वाला याद ना भी रखे, तो हम इसका समुद्रगुप्त ने Buddhism को जो है डिस्पाइट है बीइंग हिंदू, इसने जो है अलाउ किया Buddhism को, ठीक है ना। अगर हम लेट एंशिएंट या अर्ली मिडवल एरा की बात करें, early medieval era, early medieval medieval era, medieval era की अगर हम बात करें तो जहाँ पे हम जो है हर्षवर्धन की जो है एग्जांपल साइट, हर्षवर्धन, ठीक है ना, एग्जांपल साइट कर सकते हैं। ये शिवा का फॉलोअर था, ठीक है ना। Influenced by Hiuen Tsang accepted Mahayana Buddhism but did not come out of Hinduism, ठीक है ना। Buddhism इसने एक्सेप्ट किया, साथ में जो है Hinduism को भी प्रैक्टिस करता रहा। तो जहाँ पे इसकी हम एग्जांपल साइट जो है आ, दे सकते हैं कि ह्यूएन त्सांग के अंडर जो है इसने दो Buddhism को एक्सेप्ट कर लिया, but still he continue to pay deep devotion to Hindu deities, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम इसका जो है एग्जांपल कर सकते हैं। फिर मिडाइवल इंडिया की हम जो है कोई एग्जांपल देंगे, जहाँ पे मिडाइवल इंडिया, मिडाइवल एरा की जो है आप देखेंगे जहाँ पे कृष्णा देवा रेवा जो है, जिसको हम कृष्णा देवा राया, ठीक है ना। Basically it was a devout follower of Hinduism, ठीक है ना। देन जो है uh, इसने क्या किया कि मुस्लिम्स जो थे, मुस्लिम्स को भी जो है अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर जो है रखा था। मुस्लिम्स इसकी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है ना, डिस्पाइट बीइंग हिंदू। तो जहाँ पे हमें जो है टॉलरेंस का एक एंगल देखने को मिलता है। अब जब इतना कर दिया है तो हमें मॉडर्न की एग्जांपल हम दे सकते हैं। मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर आप जो है ड्यूरिंग फ्रीडम स्ट्रगल आप देखे देखेंगे जिस तरह से गोपाल कृष्णा गोखले, ठीक है ना, इनकी एग्जांपल आप देख सकते हैं गोपाल कृष्णा गोखले की, गोपाल कृष्णा गोखले गोखले, ठीक है ना। तो इसकी जो अप्रोच रही टुवर्ड्स वाइल फ्रीडम स्ट्रगल, तो इनकी सेक्युलर अप्रोच थी, ठीक है ना। इस तरह से जहाँ पे आप जो है गांधी जी का गांधी जी का जो है रेफरेंस साइट कर सकते हैं, गांधी जी, ठीक है ना। Secularism was based on commitment to brotherhood of religious communities based on the respect for and pursuit of, ठीक है ना। ये वाली चीज़ जो है आप गांधी जी की मेंशन कर सकते हैं, बट गांधी जी को आप यहाँ पे साइट कर सकते हैं पासिंग रेफरेंस में, ठीक है ना। और इसको इतना इन डिटेल तो आप लिख नहीं पाएंगे, जस्ट थोड़ा थोड़ा भी लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। जिस तरह हर्षवर्धन का एक्सेप्टेड Buddhism, बट स्टिल जो है uh, इसने जो है डाइटिस को जो है डिवोट डिवोशन जो है प्रैक्टिस की, ठीक है ना, deep devotion to Hindu deities, इस तरह से आप मेंशन कर सकते हैं। देन पोस्ट इंडिपेंडेंस की अगर हम बात करें, पोस्ट इंडिपेंडेंस पोस्ट इंडिपेंडेंस के अंदर आप जो देखें तो कोई भी ऑफिशियल स्टेट आपको नहीं रिलीजन के नाम पे देखने को मिलेगी, ठीक है ना, जहाँ पे नहीं देखने को मिलेगी। और पर्टिकुलरली जहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं आर्टिकल 25 टू 28 फंडामेंटल राइट्स, ठीक है ना, पार्ट थर्ड के अंदर जो गारंटी करते हैं एवरी पर्सन को freedom of conscience, right to profess propagate his her religion, ठीक है ना। तो ये वाली जो चीज़ है जहाँ पे एवरी पर्सन को जो है यहाँ पे जो है कॉन्स्टिट्यूशन राइट दे रहा है, तो यहाँ पे जो है टॉलरेंस का एंगल हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये हो गया टॉलरेंस, एक तो की हमने एस्पेक्ट हमने देखा, ठीक है ना। एंशंट से एंशंट के अंदर समुद्रगुप्त का रेफरेंस दिया, लेट के अंदर जो है हमने हर्षवर्धन का, फिर मिडवल के अंदर हमने कृष्णा देवा रेवा का राया का, फिर मॉडर्न के अंदर हमने गोपाल कृष्णा गोखले गांधी जी का, पोस्ट इंडिपेंडेंस के अंदर हमने जो है सबसे बड़ी चीज़ कॉन्स्टिट्यूशन का, और कोई भी हमने स्टेट क्रिएट और रिलीजन के नाम पे नहीं की, दो जो है हमें यहाँ पे कुछ डिमांड्स देखने को भी मिली, ठीक है ना। देन उसके बाद है assimilation का, तो assimilation का assimilation as key element of Indian secularism हम जो है मेंशन कर सकते हैं assimilation. तो सेम ऊपर जैसे हमने हेडिंग लिखी वैसे ही आप जो है इसको भी यहाँ पे लिखेंगे assimilation एज की एलिमेंट। तो यहाँ पे assimilation को आप अगर डिफाइन करेंगे, process by which individual groups, individual या groups of different cultural heritage are absorbed in dominant culture of society, ठीक है ना। एब्जॉर्प्शन, हम इनको कैसे जो है जो मार्जिनलाइज्ड हैं या दूसरे हैं, ठीक है ना, उनको कैसे जो है एब्जॉर्ब किया जाता है मेन सोसाइटी के अंदर। तो एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम समझेंगे, leaders such as Ambedkar emphasized upon assimilation of minorities, ठीक है ना, और downtrodden into mainstream. यहाँ पे अंबेडकर ने जिस तरह से माइनॉरिटीज़ और जो डाउन ट्रोडन है उनको मेन स्ट्रीम में लाने की जो है काविशें की, ठीक है ना। फर्दर जो है यहाँ पे आप सूफीज़ का जो है साइट कर सकते हैं, influenced from Bhakti saints, adopted yogic postures and breathing techniques जो है सूफी सूफीज़ ने अडॉप्ट की भक्ति मूवमेंट से, तो ये चीज़ मेंशन कर सकते हैं। म्यूज़िक जो था अर्लियर Islam का पार्ट नहीं था, स्टिल जो है इन्होंने अडॉप्ट किया, अडॉप्ट किया, तो इट शोज़ के जो है यहाँ पे किस तरह से assimilation हुई है, ठीक है ना। However, however, more than assimilation, its integration, as it is ensured that individuality and uh, core of every religion is protected and respected, ठीक है ना। तो assimilation से जो है एक्चुअल में जो है बेसिकली इंटीग्रेशन था, ठीक है ना। assimilation के अंदर जो है बेसिकली फॉर एग्जांपल अगर कोई माइनॉरिटी है मेन स्ट्रीम में आएगा तो इसकी अपनी जो है आइडेंटिटी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है, मेन स्ट्रीम की आइडेंटिटी अडॉप्ट कर लेता है। बल्कि जो है India का आप देखेंगे इससे भी जो है एक एडवांस स्टेप पे था इंटीग्रेशन, ताकि इनकी आइडेंटिटी इनके साथ इंटैक्ट रहे बट स्टिल जो है मेन स्ट्रीम का पार्ट रहे। तो इस चीज़ पे जो है हमें फोकस देखने को मिला जहाँ पे India के secularism का। यहाँ पे जो है नेक्स्ट जो लास्ट चीज़ है वो pluralism एज की एलिमेंट, pluralism, ठीक है। pluralism हमें कैसे देखने को मिलता है? pluralism को बेसिकली क्या होता है हमारा, is a term used when smaller groups within larger society maintain their unique cultural identities. Smaller groups जो है unique cultural identities, identities हाँ, where their values and practices are accepted by dominant culture, ठीक है ना। तो जो बड़ी क्लासेस और डोमिनेंट क्लासेस हैं वो इनकी जो स्मॉलर ग्रुप्स हैं इनकी यूनिक आइडेंटिटी को एक्सेप्ट करती है, provided consistent with law and wide values, ठीक है ना। तो all major religious are harmonically coexisting in India. जितने भी मेजर रिलीजन है, चाहे Hinduism है, Islam है, Christianity है, ठीक है ना, तो आप देखेंगे कि एक जो है मेजर कन्फ्लिक्ट हमें जहाँ पे इनके बीच में जो है देखने को नहीं मिल रहा, तो हारमोनिकल कोएग्जिस्टेंस यहाँ पे देखने को मिलती है हमें, हारमोनिकल कोएग्जिस्टिंग, कोएग्जिस्टिंग, ठीक है ना। इलस्ट्रेशंस जहाँ पे आप दे सकते हैं कुछ, ठीक है ना, आपने इस आर्गूमेंट्स को सपोर्ट करने के लिए जहाँ पे जो है हमें इलस्ट्रेशंस यहाँ पे किसकी आप रेफरेंस कर सकते हैं, जिस तरह से fairs and festivals, festivals, active engagement of different religions, ठीक है, जिस तरह दुर्गा पूजा होती है कोलकाता के अंदर, तो जहाँ पे जो है आ, सभी जो गणेश चतुर्थी हैं, ठीक है ना, या फिर जो क्रिसमस का न्यू ईयर होता है, सब उसको जो है क्रिसमस का न्यू ईयर जो होता है सब जो है उसको सेलिब्रेट करते हैं अक्रॉस इंडिया, ठीक है ना। इस तरह से आप आर्ट एंड आर्किटेक्चर का आप रेफरेंस दे सकते हो, art and architecture, art and architecture के रेफरेंस में जो है cultural monuments like Ajanta cave paintings highlight करती हैं coexistence of different religion like Hinduism, Jainism, Buddhism, तो अजंता केव पेंटिंग्स, ठीक है ना। देन जो है आप लिंग्विस्टिक प्लस कल्चरल राइट्स की अगर आप देखें तो माइनॉरिटीज़ के जो है स्पेशली प्रोटेक्ट किए गए, प्रोटेक्ट किए गए हैं under linguistic plus cultural article 29 and 30 के अंदर जो है स्पेसिफिकली कॉन्स्टिट्यूशन मेंशन करता है इनकी प्रोटेक्शन के लिए। तो देन इसके बाद हमारा होगा कंक्लूजन, एंड कंक्लूजन हमारा क्या होगा कि religious tolerance जो है, equality, respect for all religions, इस बेसिस पे होनी चाहिए कि जो है आ, सभी रिलीजन को जो है रिस्पेक्ट है, despite influences, despite differences should be promoted, ठीक है ना। जो टॉलरेंस है, इक्वालिटी है या रिस्पेक्ट है, डिफरेंसेस के बावजूद भी इस चीज़ को हमें प्रमोट करना चाहिए, ठीक है ना। और जो वैल्यू एजुकेशन है which makes younger generation understand, ठीक, the appropriate not only its religious traditions but also other religions in country, हमें ऐसा जो है वैल्यू एजुकेशन प्रमोट करनी चाहिए जहाँ पे, ठीक है। तो जहाँ पे या फिर हम जो है इस तरह से इसको कंक्लूड कर सकते हैं कि differences does not mean conflict, conflicts, ठीक है ना। Hence need is to accommodate differences for which tolerance, pluralism, assimilation is essential. Hence these three virtues are three pillars of Indian secularism. इस तरह से हम इसको जो है कंक्लूड कर सकते हैं। Will be meeting in next video. Till then.